इवन पंजाबी नडर निर्पाख नमी सोच मैं थोड़ा दो इवन पंजाबी चैनल बेलों काफी महीनियातों अन अधिकारित कलोनिया नो लेके एक मोहिम शुरू कीती सी और इस मोहिम देता है तो हर रोज जदो ख़बर लग दी सी तब परशाशन जड़ा सुता पे आसी ओएक दम उठिया और उन्हाने उठके कारवाई भी करनी और इसना खुलासा तुसी और एडी एवन पंजाबी चैनल ते जो लुद्याने विच होया तुसी वेखी चुके हो लेकिन आज मैं तो अनूल लुद्याने तो जीरखपुर लेके चलांगा जीरखपुर दे विच भी एक ग्रुप कह सकते हैं जी मोतिया मोतिया ग्रुप ह दूसरा बलीस हो एक दो जेही bubble नने त्येद हैं जीरखपुर विच देने कोठिया बेच देने वड़े वड़े कर देने लेकिन घोरी होड़ी वाद यान दी जड़ी असलियत या किस कदर सामने हो दी है पूरी जानकारी देन बास्ते मेरे नदा मुक्ती शर्मा मैडम जोड़ चुके ने उन्हा तो अपडेट ले निया शर्मा मैडम की अपडेट है इस खबर नू लेके जी सर यहां जिरखपुर में जितने भी अभी बिल्डर्स हैं वो इतने बेखाफ तरीके से अपनी सोसाइटी अपने धन कमाने प्रलोभन को पूरा करने में लगे हुए हैं कि उनके इसी कारणों की वज़े से जनता जो है वो बुरी तरह से अब रोने पे मजबूर हो चुकी है जिसके बारे में आपने देखा होगा कि माइक पे किस तरह से लोग रो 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 रहे हैं इस मोतिया ग्रूप का जो यह मोतिया रॉयल सिटी है सर पहले यह बनाया इसने इसने पार्क भी बनाया अब यहां से इन लोगों का यह शुरू हो जाता है इसने इसी पार्क को दिखा कर सर पहले जितने इसके तावर वन से और तावर सिक्स तक वो बनाए उसके बाद इसने आगे कंस्क्शन की धीरे धीरे सर इसने पीछे की साइड में भी दो तावर ब कर जिएक पे और पार के लोगों की रेरा नंबर कांट की स्थाइटी है यद नहीं है इसके अलावा भैंकर सर बद्बू दो दो दिन तक यहां लाइटे नहीं आती हैं, पानी की पाईपे फटी रहती हैं, लोगों में इतना हाहा कार मचा है, लोग इतना रो रहे हैं, जंगा में आकर कि हमने जब यह लिया था, तो हमें लुभाव ने सपने दिखाए थे, हमें इस तरीके से चीजे दिखाए गई कि हमने सोचा कि हमारा जो अपना सपनो का घर है, वो यहीं पर होना चीए, लेकिन जब यह सपनो का घर लोगों ने ले लिया, तो आपने देखा कि लोग किस तरही तरही करके रो रहे हैं, कि हम जिसे घर समझ के आय थे वो तो फ्लैट भ पूर है कि ताइल से उखड़ जाती है, बहार अगर मैं बात करूं तो बहार भी इतना ज़्याद है कि पानी खड़ा रहता है, लोगों का सांस कहना है जी पानी उसी गंदे पानी में हम चलते हैं, और बार बार बिल्डर को बोलते हैं, लेकिन बिल्डर कान बंद करके कुम कर लिए और सर्थ 14 फ्लैट की पर्मीशन मिली हुई है, यह 14 फ्लैट की पॉन पैनल के हिसाब से 14 फ्लैट की पर्मीशन लेने में काम्याब हो गया, यह भी सारा की जो एमडी है, मिस्ट आशू तोश्ट उनकर उनके बारे में सुना है, उनी के लोगों से कि उनका पॉलिट प्लिटिकल कद उच्चा होंदा मतलब यह नहीं है कि कनून अपने जिस तरह चाहे और इस्तेमाल कर सकते हैं उन्हें प्लिटिकल कद जिड़ा मर्जी उच्चा क्यों ना हो भी जी जी बिल्कुल यहीं लोगों की सोच थी लोगों ने जब आपर अंदर एंटर करके यहीं किस तरीके से लोग परिशान हो रहे हैं लेटरली लोग रो रहे हैं क्योंकि इसके पास में एक फैक्ट्री है बिल्कुल एक दिवार छोड़के फैक्ट्री है हट्डियों की वहां से दिन रात बद्वू आती है और इसमें सर बुरी तरीके से सब मर्सिबल इतने बड़े- इनने कोई नक्षा बगरा तो अनुदिखाउंदी कोशिच किती जब तुसी कोई गलवत किती होई कि इना ना नहीं सर कोई भी आशुतो शैंप्टी से मिलने के लिए हमने डो तीन बार ट्राई किया है लेकिन वो सामने आने को भी तैयार नी और उन्हीं के एक साहित ने ब चीज़ों को ऊपर नहीं लाएगी वो उसी उसी मीडिया से वो कांटेक्ट रफना पसंद करते हैं लेकिन सर आम जनता जो जिस तरीके से आम जनता जरूरी है यहां पर आकर यहां पर शिफ्ट होकर वो चीज़ देखने के बाद प्रशाशन किस तरीके से क्यों नहीं चीज़ों कि आदि यहां पर जब गमार्डा से जानकारी ले गई तो घमार्डा का एक बॉपर सर लैटर है यह अटियाइब के तहट उस लैटर में साफ लिखाया है कि इस प्रोजेक्ट की गमार्डा के पास कोई जानकारी नहीं है जो वो इक मिनिस्पल में को लेटर लेक तो कहने का भाव सर ये है कि आज के टाइम में बिल्डर बहुत ही बेखौफ होके अपनी हर काल गुजारी को अंजाम दिये जा रहा है और आम पब्लिक आम जनता लोन लेकर सारी उमर के लिए अपने आपको किस तरह से ठगा मैसुस कर रही है इससे बड़ा धारन अभी जिरक पानी इनको वक्त से मिलता है जा नहीं मिलता है लेकिन लाइट एक दिन छोड़के लाइट यहां पर पूरा-पूरा दिन के लिए जाती है और उसके भी बड़ा चौकाने वाला सच जो यहीं के रेजजेंट जो हैं लोग उन्होंने बताया है कि इन्होंने जो है सरी रूर का कनेक्शन लिया है इसलिए यहां पर एक दिन छोड़के पूरा दिन लाइट जाती है और यह मोतिया रॉयल सिटी सर उसी को उसी के लोगों से बिना कोई प्रॉपर बिल जो पिछे से बोर्ट से आते हैं उनको ना दिखा के अपने हिसाब से ले रहा है ऐसा लोगों ने आया है यह भी अपने आप में बहुत बड़ी बात है मैडम जी सर और ब्ली सोरा का जो गेट यह दिखा रहे हैं ब्ली सोरा जो एक बन गया है उसके किस तरह से चौदा मंजील इन्हों ने लिया है आभी ग्यारा बने है कैसे चौदा चौदा मंजील मोतिया रॉयल सिटी मे अभी खड़ा करेंगे यह सेम प्रोजेक्ट और आदा हो भी चुका है लेकिन सर रास्ता इन्होंने एक ही दिया है जो सोसाइटी में एक एंट्री रास्ता है एक एक एग्जिट रास्ता है यह भी सर अपने आप में बहुत बड़ा इश्यू है कि नक्षे पास बिल्पल ब जिर्बानी मुक्ती मेडम तुसी पूरी जानकारी देती है दोस्तों इस संबान्दे वेच्च उथे यड़े लोक वसिंदेने और किस कदर कैमरे दे सामने रो रहेने तुसी खुद वेख सकते हो आज हम खड़े हैं जिरकपुर के एक बहुत फेमस प्रोजेक्ट है बहुत फेमस सोसाइटी है जिसका नाम है मोतिया रोयल सिटी ये मोतिया डवलपर्स का ही एक सोसाइटी है मोतिया रोयल सिटी मेरे पीछे देख सकते हैं आप ये ओफिस है ओफिस में लिखावा है ब्लि चीज़ों के बारे में आज हम काफी कुछ थोड़ा सा इस बारे में रोशनी डालेंगे कि ये आखिर क्या है और क्यूं ऐसा मैं बोल रही हूँ मोतिया डवलपर्स एक ग्रूप है जिसमें ब्ली सोरा भी एक आगे अभी हम आपको लेके चलेंगे कि ब्ली सोरा भी इसमें एक आगे पार्ट है उसका ये एक बड़ा खुबसुरत एड है इस एड में बड़ी ही खुबसुरत बातें लिखी वी हैं बड़ा ही एक के लिए जो अपने घर का एक सपना देखता है या जिसे अपने घर का सपना है एक बड़ा ही प्रलोबन मैं कहूंगी इसे लेकिन इस प्रलोबन में जब कोई काम आदमी इसको पढ़के उसके मन में इच्छा जागरित होती है मकान लेने की और जब वो काफी हद तक अपनी इस इच्छा को पूरा करने के लिए ऐसे आलिशान आफिस में आता है इतनी बड़ी सोसाइटी में आता है तो वो भी बड़ा प्रभावित होता है कि मुझे शायद घर लेना चाहिए तो इसी एक सोसाइटी में घर लेना चाहिए और इस सोसाइटी में काफी कुछ चीजें जो अच्छी भी है वो भी मैं आपको आगे दिखाऊंगी लेकिन अब थोड़ा हम एक और इस तस्वीर का पहलू है जिसके उपर रोशनी डालेंगे जब ये एक तरफ एड आ रहा है लोगों में प्रलोग बना रहा है कि हम एक अपना घर ले घर का सपना उनका पूरा हो इतन गलती हम से हुई है वो कोई और गलती ना करे जी हां ये मैं अपने आप से नहीं ये मैं एक ऐसी पोस्ट जो फेस्बुक पे डली है जो यही के एक रेजिडेंट जिन्होंने फ्लैट अपना लिया था और उन्होंने डाली है ऐसा क्यूं होता है कि जब एक बंदा ये एड इतने खुबसरत एड देने के बाद अपना फ्लैट लेने के बाद वो फेस्बुक पर ऐसी पोस्ट डालने के लिए क्यों मजबूर होता है इस पे भी रोशन डालेंगे और उसके बाद कुछ एक ऐसी चीजे है जो प्रैक्टिकली और टेक्निकली आपको समझाएंगे कि ए अब यह वो पार्क जो ब्रोशन में मोतिया दिखाता है यह वो पार्क और यह पार्क देख सकते हैं कि जैसा ब्रोशर में है हुबे हुआ वैसा ही है काफी खुब्सूरत पार्क है यह अब मेरे पिछे से ये एक आवाज आ रही है लगातार जो आब आवाज सुन रहे होंगे आपको ये आवाज सुनने से लग रहा होगा कि ये एक पानी चलाने का एक पंप होता है वो है जी हाँ ये वो ही है लेकिन ये एक नॉर्मल पानी टंकी में सप्लाई करने का तो है ही ब इसके साथ साथ में इसके बैक साइड में भी मैं दिखाऊंगी कि ये एक और टावर बन रहा है अब यहां पर मैं चाहते हूं कि मैं उन चीजों की तरफ ध्यान आम जंता का अकृषित करूं कि जब ये नीचे मर्सिबल पंप आप देखेंगे इतने बड़े-बड़े कोशन दे दी तो किस तरीके से ये बोर का पानी डेली रूटीन में सप्लाई हो रहा है एक वो भी कोशन उठता है उसके बाद सबसे बड़ा सवाल ये उठता है कि अगर ये इतने बड़े-बड़े मर्सिबल पंप यहां लगे वे हैं तो ये दिन रात इसी तरह चलते हैं और उसको चलने के साथ साथ जो ये पिछे टावर बन रहे हैं तो क्या ये टावर में रहने वाला जो भी इंसान कभी इसमें आएगा क्या वो इतनी तीखी और तेज आवाज 24 घंटे परदाश कर सकेगा क्या ये आवाज जो है वो एक बुजुर्ग जिनके माबाप घर में होते हैं क्या वो एक पीस आफ माइन का जो घर का सपना होता है क्या ये वो फुल्फिल करेगा ये ऐसी छोटी-छोटी चीजों की तरफ में इसलिए ध्यान आम जनता का लाना चाहरी हूं कि आप बिल्डर ने जाल बिछा के किस तरीके से एक जनता को बेकूफ बनाने का जो आप उची एक इमारत मेरे पीछे देख रहे हैं जो बनरी है ये लगभग 11 मंजिल बन चुकी है बाकी के भी बनरी है ये टावर्स इन्होंने आगे एक्स्टेंड की हैं बली सोरा वालोंने जो की वहां से शुरू होते हैं और यहां तक बली सोरा एक्स्टेंड होके यहां तक आ चुका है अगर आप इसका सेंपल फ्लैट देखेंगे तो वाके में आप सोचेंगे कि मेरा अपना घर भी बली सोरा में होना चाहिए लेकिन बली सोरा में हम क्यों ये नियूस बनाने पर आज मजबूर हुएं क्यों हम एक जनता की आवाज को अपने एवन चैनल की मा चाहिए हैं काम जनता तक इस बारे में मैं धीरे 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 आपको आगे खुलासा करूंगी ये बली सोरा जो पीछे मेरे प्रोजक्ट बन रहा है जो साइटी बन रही है ये एक ही गेट के अंदर मोटिया रॉयल सिटी और बली सोरा ये दो एक स्वेकर बनी वी हैं सबसे पहला बहुत बड़ा प्रश्न उठता है कि एक सोसाइटी की अंदर एक जो भी बिल्डर ने जो भी एक अपना प्लेस लिया जो जंगा ली जो जंगा खरी दी उसे पहले उसने मोतिया रॉयल सिटी के नाम से डवलप किया फिर उसने एक्स्टेंड करते वे 20 ओरा भी बनाया यहां तक मुझे लगता है कि दर्शकों को लग रहा होगा कि यहां तक कुछ ऐसा नहीं है जो उनके लिए ऐसी कोई चीज हो जिससे हम अवेर करें बट अभी रुकिये अभी में सवाल यहीं आता है कि जिस जगह पर यह ब्लिस होरा बन रहा है वो एक्चुल मोतिया रॉयल सिटी के जो दो टावर मैं दिखाना चाहूंगी इस साइड में दो टावर बने वे यह दो टावर है मोतिया रॉयल सिटी के यह दो टावर 19 और 20 दो टावर है जो मोतिया रॉयल सिटी के है और यह जो ब्लिस होरा जहां बन रहा है मोतिया रॉयल सिटी के लोगों का पूरा अरोप है कि जो ब्ली सोरा की जो जगा है उसमें इन दो टावर्स के लिए ग्रीन बैल्ट शो की वी थी जिसमें जब वो इस जगा को लेने या खरीदने या कोई भी एड़ देखकर आये थे पहली बात तो यहां क्लियर हो जाती है कि एक बिल्डर का सेम वो ही एक धन कमाने के लिए सेम वो ही एक पैत्रा कि आप दिखा कुछ रहे हैं लेकिन उस चीज को बना कुछ रहे हैं अगर यह ग्रीन बैल्ट थी अगर यहां पर एक यह मैं दिखाना चाहूंगी यहां पर यह एक और जंगा है खाली जंगा पीछे देख रहे हैं यह भी एक स्कूल का प्राध लेकिन यहां पर भी धीरे धीरे एक तावर बनने की त्यारी में आप मैं दिखाती हूं कि यहां पर कितनी कंजस्टिट सी एक पार्किंग शो. कोई चेक नहीं कर दिक इस पर रहते हमते हैं कोई चैक नहीं बागते एक एक अख आटे आप नोरस करते हैं मतलिए अप्हेथ सोगल ले वहां पर रह ना कितना मुझ्किल आप रहे आप वी जबी बज़ रहा है डांस हो रहे हैं, दस बंदे हैं, बीस बंदे हैं, लड़के रखें, पता नहीं क्या हो रहा हमें कुछ नहीं पता हमें तो यहां लग रहा है कि हम तो नरख़ा रहे हैं देखें आखिरकार फिर एक बार और ये security भी फेल हो चुकी है, बिल्डरों की तरफ से कि एक फ्लैट में दो बार चोरियां हुई और दोनों बार चोर कामियाबी के तरीके से अपनी चोरी कर ले गया आखिरकार जो फ्लैट ओनल है उनी को फ्लैट बेच कर जाना पड़ा तो ये बहुत ही गंभीरता से सोचने वाली बाते हैं और मैं अब प्रशासन से भी रिक्वेस्ट करूँगी एवन चैनल माधियमित की तरफ से अपनी सरकार से भी रिक्वेस्ट करूँगी कि इस तरह जो बिल्डर्स अपने प्रलोभन को ना रोप कर लोगों की भामनाओं से लोगों की भविष्ये से जो खिलवार कर गया है उसक पर यहां पर्शोम में भाम में इस कर से खर्भाई लोख्या था प्राइय přेसे ङुद्त पर तो यहां पर तो ऊचिस को मैश्व़ार मेंटे सब ऊद्धनी होने की वज़े से नीचे तक मुश्किल से हैं तक मुशकुल से हैं मैं वहा पर आगे ऑगे जो पार कैंड में में ह नहीं वहां पे जाके नहीं बैठ साथा है, तो हमें तो यहां पे अपनी डिजिएंट के आगे थोड़ी सी घ्रीन स्पेस चाहिए जहां पे बैठ जहें, बच्चों को प्रॉल्में और इतनी ज्यादा प्रॉल्ब्लम्स है, यहां पे जलीटिन बनता है, जहां पे ज़्टिय हमारा क्वालिटी ओफ लाइव इंप्रूफ होगा पर में को लगते कि इंप्रूब होने की विजए डेवाई डेटिरियोरेट हो रहा है खांसी की प्रॉब्लम होगी है जो कभी रूपती है बंदने क्या बाता है जो समय नहीं आता है और भी हमें बिल्डर ने की चीज़ें जाती है जाती है कभी कूछ हो जाता है ड़की और यह सोच लों कि थोड़ा कहने का ही आप मतलब समझो कि आपने इतना ज़्यादा मैंने ठीकटी जिन मैं जो में कि औरे जिनन चैरा जे से जाशिया था heat जो fold yeah we are not at all satisfying quem on leash with april नेरनें के बाद लेने के बार उनकी क्या यहां पर इक्षाई कियाओ उनका इसक्वाम का था क्या हो और हमुर केया फिम कुछ्ड इननें के डिकार इना श्री जाहिए और यहां से गाड़ियां निकालने उतनी मुश्किल हो जाएंगे कि हर एक घर के पास एक एक दो गाड़ियों है और यहां कुट्टो का फुद दे सकते हैं अगर कोई बंदा लिपाफा लेकर आता ना तो तो इसके पीछे पढ़ाता है कई लेडी को बचो के मघर जढ़ चुके हैं सीट जाती है यहां पर लाइत का भी का पाफी जाती है तो पूरा-पूरा दिन जाती है ुश ना कुछस वहां पर चेंडिज होती रहती है कोई लाइन ब्लॉक होगी तो उसकी वज़े से सारा सारा दे नो 925 जाती है जबटा मारते हैं बच्चों को के बार इन्होंने हाम जा दिया और सर ये मैं आपको बता रही हुँ कि भलिस हो रहा है, ठीक है भलिस हो रहा है तो उसका जो ब्लिस हो गया तो उनको अलग पार्क दिये, उनके अलग बेट, सारी सुधायेंगे, सब ही ए ना, इक पार्क को दि करेंगे जिम में जाएंगे तो वहां वेट के लिए खड़ा होना पड़ेगा तो इतना ज्यादा क्रजेशन हो जाएगा तो कहने का ताप्रिय ये है कि बिल्डर्स अपनी धन कमाने की जो लाल सा है वो इतनी उची कर लेते हैं कि वो कहीं रुकने का नाम ही नहीं ले रही ह है उसमें उन्हें उससे कोई भी मतलब नहीं है कि जो लोग अपना फ्लैट अपना घर का सपना कुड़ा करके वो पीड़ित हैं किस तरीके से वह अपने दुख को बया कर रहे हैं बट बिल्डर को इन सब बातों से कोई भी मतलब नजर नहीं आता है जी सर हम एक बार और सर से बात करेंगी कि सर क्या यहां पर फ्लैट लेकर फील कर रहे हैं यहां पर क्या आपको दिख्कदार लिए जो उमिद लेकर हम लोग आये थे क्योंकि अच्छे-खास इंवेस्टमेंट इसमें हुई है बैंकर भी काफी लोग है पचास आप हम नहीं करता नहीं अगर एक दिन भी बारिस हो जाए तो और आने जाने अगर आस्ता क्या यह हाल है कि अगर कभी भी एक दो गाडियां आजए तो आपस में निकलना मुश्किल हो जाता है फ्लैट के अंदर की बाद है तो शुरू में तो लोग कमिट कर देते हैं कि टाइले टूट लेकर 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 अपना घर का सफना पूरा करने की सोचते हैं लेकिन उसके बाव जून आप पानी बिजली और एक अच्छा एक वातावन एक अच्छी हवा जब आप इन ती इन चीजों से भी महरूम रह जाते हैं तो एक आम आदमी का मन किस तरह से कर रहता है यह आपने अभी खुद देखा है लेकिन मैं चाहूंगी एवन चैनल के माधियम से कि यह बातें यह जो चीजें है यह जो दुख है अब प्रशाशन इसकी तरफ हरकत में आए और यह दे बिल्डिंग मैट्रियल के लिए एंटर किया और यह मोतिया रॉयल सीटिंग से एंट्रिया और मोतिया रॉयल सीटिजीज के एकजिट है तो यानि की बच्चों वो चुट चुटे बच्चे खिलते हैं उनकी भी सेफटी पर ब्लिस हो रहा हूं बहुत बड़ा कोशन वनके सामने खड़ा हो चुका है मुखां में आप देखने हैं कि इस तरह से ये प्रफ भी यहीं से तुचर रहे हैं चंद लोक ने जिड़े की पैसे दे जोर देनार कानून अपना हत्यार समय देने और कानून जिमें चाहे हो इस्तेमाल कर सकतेने लेकन जदो कानून दी लठी चल दिया ता फिर ओके सिरवल नहीं वेखता सो मुक्ती मैडम एस पूरी खवरते तुसी नजर रखना असी दोबारा फिर एस दी अपडेट लहिंदे रहांगे सो दोस्तों एस होन तक दी अपडेट नम्यादे ताजा खवरां ले जुड़े रहो एवन पंजाबी टीवी देनार